आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है हमारे पास, मान लीजिए कि T क्या है, समतल में स्थित सभी त्रिभुजों का समुच्चय है तथा इस इस समुच्चय T पर एक संबंध R इस प्रकार परिभाषित है कि ऐसे क्रमित युग्मों का समुच्चय T1 तथा T2 की जो T1 है वो T2 का क्या है, सर्वांगसम है। सर्वांगसम मतलब क्या होता है, यदि दो त्रिभुज जिसके प्रत्येक कोण तथा प्रत्येक भुजाएँ समान हो, ठीक है, दो त्रिभुज जिसके प्रत्येक कोण तथा प्रत्येक भुजाएँ आपस में समान हो, तो मैं क्या बोलता हूँ ऐसे त्रिभुजों को, सर्वांगसम त्रिभुज बोलता हूँ। ठीक है, तो मुझे इसके तुल्यता बताना है कि यह एक तुल्यता संबंध होगा। तो हम देख सकते हैं चूंकि फॉर ऑल टी कोई भी त्रिभुज मैं लेता हूँ, कोई भी त्रिभुज for all T one belongs to T, ठीक है, कोई भी त्रिभुज टी वन है जो समुच्चय टी का सदस्य है, हम देख सकते हैं जो टी त्रिभुज टी वन होगा, प्रत्येक त्रिभुज स्वयं के क्या होता है, सर्वांगसम होता है। ठीक है, जो टी वन त्रिभुज, जो त्रिभुज टी वन होगा वह स्वयं के क्या होगा, सर्वांगसम होगा। तो इस प्रकार मैं क्या बोल सकता हूँ कि T one comma T one समुच्चय आर का सदस्य होगा, प्रत्येक टी वन जो टी का सदस्य हो। तो अतः यहाँ से मैं क्या बोल सकता हूँ, अतः आर एक स्वतुल्य संबंध है, स्वतुल्यता संबंध है। ठीक है, अगला देखता हूँ, माना T one comma T two संबंध आर का कोई सदस्य है, T one comma T two अगर संबंध आर का सदस्य है तो इसका मतलब क्या है, त्रिभुज टी वन जो होगा वह त्रिभुज टी टू के सर्वांगसम होगा। चूंकि त्रिभुज टी वन टी टू के सर्वांगसम है तो यहाँ से मैं ये भी लिख सकता हूँ कि त्रिभुज टी टू जो होगा वह त्रिभुज टी वन के सर्वांगसम होगा। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि जो टी टू और टी वन का क्रमित युग्म होगा वह भी क्या हो जाएगा, संबंध आर का सदस्य होगा। इस प्रकार मैं क्या बोल सकता हूँ, अतः आर एक सममितता संबंध है, सममित संबंध है। अगला देखते हैं, माना टी वन तथा टी टू एक क्रमित युग्म है तथा दूसरा क्रमित युग्म है T two comma T three, ठीक है, जो संबंध आर के सदस्य हैं। इस प्रकार चूंकि टी वन टी टू का और टी टू टी थ्री दोनों संबंध आर के सदस्य हैं तो क्या हो जाएगा, टी वन त्रिभुज टी टू के सर्वांगसम होगा तथा टी टू त्रिभुज टी थ्री के सर्वांगसम है। चूंकि टी वन टी टू के सर्वांगसम है तथा टी टू टी थ्री के सर्वांगसम है तो यहाँ से क्या बोलूंगा, टी वन मेरा टी थ्री के सर्वांगसम होगा, तो लिख सकते हैं टी वन क्या हो जाएगा, टी थ्री के सर्वांगसम हो जाएगा। अर्थात आर एक संक्रामक संबंध भी है। ठीक है, यही हमें सिद्ध करना था। क्योंकि हमने क्या देखा कि जो संबंध आर है वह स्वतुल्य, सममित तथा संक्रामक है, तो इधर से मैं क्या बोलूँगा, अतः आर एक तुल्यता संबंध है, तुल्यता संबंध होगा। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।